vigora spray का उपयोग स्तंभन दोष या स्खलन का समय बढ़ाने में किया जाता है। यह लोकल एनेस्थीसिया की तरह कार्य करता है। vigora spray 15 GM की क्षमता में उपलब्ध है। आइए इस स्प्रे के बारे में और अधिक विस्तार से जानते हैं कि यह कहाँ इस्तेमाल होता है, कैसे काम करता है और इसके क्या साइड इफेक्ट्स होते हैं। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को अभी लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो।
Audio Jungle.
यह स्प्रे लोकल एनेस्थीसिया की तरह कार्य करता है। जब इस स्प्रे को पेनिस पर स्प्रे करते हैं तो पेनिस की संवेदनशीलता कम हो जाती है। पेनिस में सुन्नता सी आ जाती है जिससे स्खलन जल्दी नहीं होता, जिससे Sex टाइम बढ़ाने में सहायता मिलती है। vigora spray का इस्तेमाल करने से आपको कई सारे साइड इफेक्ट हो सकते हैं, लेकिन ये साइड इफेक्ट्स आपको हमेशा महसूस नहीं होंगे। एलर्जी, दाने, पित्ती, सूजन, लाली, खुजली, सांस लेने में परेशानी, पेट दर्द, पेट खराब होना, चक्कर आना। अगर आप इस स्प्रे के साथ कोई अन्य दूसरी टैबलेट इस्तेमाल करना चाहते हैं तो हो सकता है कि इसके साइड इफेक्ट्स बढ़ जाएं या फिर इसका प्रभाव कुछ कम हो जाए। अगर इसके इस्तेमाल से ऐसी स्थिति उत्पन्न हो रही है तो आप तुरंत डॉक्टर से सलाह लें जिससे कि आपको कोई गंभीर समस्या ना हो। vigora spray के इस्तेमाल में सावधानियां। यह स्प्रे लिंग पर लगाने के लिए है और केवल बाह्य प्रयोग के लिए है। इस स्प्रे को प्रयोग करते समय आंखों को दूर रखें एवं सांसों से भी दूर रखना चाहिए। इस स्प्रे को सेक्स करने के पाँच माइनस पंद्रह मिनट पहले लिंग के सिर और सॉफ्ट पर तीन या तीन से अधिक स्प्रे कर सकते हैं। स्प्रे को दस बार से अधिक नहीं करना चाहिए और सेक्स करने के बाद लिंग को अच्छे से साफ करना चाहिए। अगर आपको इसमें मौजूद सामग्री से एलर्जी है तो इसका इस्तेमाल ना करें या फिर डॉक्टर से सलाह लें। अगर आप पहले से ही कोई विटामिन ले रहे हैं तो इस स्प्रे का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से सलाह लें। इस स्प्रे को अल्कोहल के साथ इस्तेमाल न लें। यदि आपको लगता है कि आपने इस दवा को बहुत अधिक मात्रा में इस्तेमाल कर लिया है और आपके लक्षण अधिक गंभीर हैं, तो तुरंत निकटतम डॉक्टर के पास में जाएं और उन्हें अपने लक्षणों को बताएं। lidocaine को योनि विजाइना पर भी सेक्स के दौरान होने वाले दर्द में इस्तेमाल किया जा सकता है। टॉपिकल एनेस्थेटिक्स lidocaine lidocaine का उपयोग एजाकुलेशन को delay prevent premature ejaculation by desensitizing the penis and glans करने में मदद कर सकता है, लेकिन योनि में यह अवशोषित किया जा सकता है, जिससे योनि में सेंसेशन कम हो सकती है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो।
Audio Jungle.